हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए आज हम लोग हरे मटर की चटपटी और मिक्स बड़ी बनाए जाए। जब सब्ज़ी कोई नहीं मिले तो उस समय बड़ी बनाने में बहुत ही अच्छा लगता है। और ये तो चटपटी अदौरी है, इसको अदौरी भी कहते हैं, बड़ी भी कहते हैं। अब अदौड़ी बनाने की सामग्री, आधा किलो धुली हुई उड़द की दाल, उसे धोई भी कहते हैं, और आधा किलो छिला हुआ हरा मटर और चार आलू बॉयल करके उसको छील करके कद्दूकस करना है। और ये गरम मसाला है, जिसमें जीरा एक चम्मच, काली मिर्च एक चम्मच, पोस्तक दाना एक चम्मच और लौंग है, आठ लौंग है, छोटी इलायची छः है और दालचीनी है और इसमें जो है ये हल्दी है और हींग है। पाँच बड़ी इलायची भी डाला जाएगा। चार पका हुआ लाल टमाटर इसमें मिक्सी में पीस करके डाला जाएगा। पहले हम धोई को चार घंटा पहले भिगो देंगे। देखिए कितना बढ़िया ये तैयार हो गया है, गल गया है। अब इसको हम तीन से चार पानी धो लेंगे। धुलने के बाद अब हमें इसको मिक्सी में डालकर बारीक पीसना है। उसके बाद मटर को हम पीस लेंगे और धोई में टमाटर बारीक काट कर डालकर उसी के पानी से हमको पीसना है, अलग से हमको पानी नहीं डालना है। अब सभी मसाले को बारी बारी मिक्सी में बारीक पीस लेना है। अब हमें आलू को भी बारीक कद्दूकस से कस लेना है, उसका लच्छा तैयार कर लिया जाएगा। लच्छा तैयार करने से बहुत आसानी से घुल जाता है पिट्ठी में। अब देखिए आलू कस कर तैयार हो गया, कितना सुंदर लच्छा बन गया है। अब हमें इसको एक बर्तन में अलग रख देना है। अब मटर देखिए कितना बारीक पीस कर तैयार हो गया है, कितना कलर अच्छा लग रहा है इसका। बारीक रहेगा तो बनाने में बड़ी आराम से बन जाएगी, मोटा रहेगा तो नहीं बन पाती। ये धोई बारीक पीसकर तैयार हो गया है। इसमें टमाटर डाल के पीसने से पानी भी नहीं डालना पड़ा। अब हमें ग्यारह हरी मिर्च और 50 ग्राम अदरक दोनों को एक साथ पीस लेना है। और ये गरम मसाला चाहे तो आप दरदरा पीसें या बारीक पीस लें, दोनों तरह से डाला जाता है। अब हमें एक बड़ा बर्तन लेना है जो थोड़ा गहरा हो, उसमें हमें सबसे पहले धोई को डालना है। और धोई को डालने के बाद उसको हमें धीरे धीरे फेंटना है।
आठ से दस मिनट तक फेंटने के बाद पिट्ठी हल्की हो जाती है। वो देखने से लगता है कि अब पिट्ठी जो है हल्की हो गई है। अब हमें एक बर्तन में पानी लेकर उसमें पिट्ठी को थोड़ा सा डाल दिया जाएगा। अगर पिट्ठी ऊपर आ जाए पानी में तो समझिए कि ये काफ़ी फेंट चुका है और ये हल्का हो गया है। अब अदौरी बनाने लायक हो गया है। देखिए, पानी में डालने के बाद से ये ऊपर तैरने लगा है। अब पिसे हुए हरे मटर को भी इसमें डाल दिया जाएगा और डालकर चला चला के इसको फेंटना है। थोड़ी देर तक हमको दोनों को मिलाकर फेंट देना है। फेंटने से पिट्ठी काफ़ी मुलायम हो जाती है और बड़ी बनाने पर बहुत हल्की होती है बड़ी। और जैसे हम सब्ज़ी बनाएँगे, ग्रेवी डालेंगे, वैसे ही बड़ी गल जाती है। बड़ी में हींग ज़रूर डाला जाता है, क्योंकि हींग डालने से बड़ी जो है कभी नुकसान नहीं करती है। अब देखिए बीच में जगह बनाकर और एक चम्मच हींग डालकर इसको ढक दिया जाएगा। ढकने से हींग सॉफ्ट हो जाता है। अब कूटे हुए मसाले को भी इसमें डाल दिया जाएगा। अब मिर्चा और अदरक का पेस्ट जो है उसको भी इसमें मिला दें। नीचे से पिट्ठी उठाकर और सभी मसालों को उसमें दबा करके, ढक करके एक घंटे के लिए छोड़ दें। सब मसाला, हींग सब अच्छी तरह से इसमें खूब मिल जाएगा। तब हमको बाद में इसको चला करके फेंटना है। दो चम्मच गरम मसाला, इलायची छोटी वाली, बड़ी इलायची, ये सब दरदरा करके हमको इसमें डाल देना है। इससे बड़ी की टेस्ट बढ़ जाती है दरदरा मसाला डालने से। तो अब डालकर हम ढक देंगे। अब एक घंटे बाद इसको हम खोल कर देखेंगे, पिट्ठी काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। तो चलिए अब इसमें ग्रेट किया हुआ आलू को भी इसमें हम डाल देंगे और डाल के हमको इसको मिलाना है बराबर से।
अब कटी हुई हरी धनिया की पत्ती इसमें डाल दिया जाएगा। धनिया डालने से टेस्ट बहुत बढ़ जाता है और खुशबू आने लगती है। अब सभी सामग्री को एक साथ हाथ से खूब अच्छी तरह से मिलाएँगे। अब मिलाकर हमको इसको एक तरह से फेंटना है, इससे और हल्का हो जाएगा। अब फेंटने के बाद फिर हमें धूप में इसको ले जाकर और धीरे धीरे डालना है। बड़ी बहुत शुभ माना जाता है, तो इसको हमें एक बर्तन में पाँच बड़ी पहले डाला जाएगा और पाँचों बड़ी में पाँच मिर्चा लगा दिया जाएगा। फिर सिंदूर से इसको टीक दिया जाता है और कहा जाता है कि सब घर में सुख शांति रहे और बड़ी बहुत शुभ की चीज़ है, इसे कभी खरमास में नहीं डाला जाता है और कभी इतवार मंगल को नहीं डाला जाता, अच्छा दिन देख करके ही डाला जाता है। तो चलिए इसमें अब मिर्चा लगा दें और इसको टीक के एक जगह रख दें। तब हम चारपाई बिछाकर और उसमें हमको धीरे धीरे बड़ी डालना है। याद रखें कि बड़ी को हमेशा तेज़ धूप में डालना चाहिए और पूरा धूप सीधे लगे, क्योंकि सूखने में टाइम लगता है। वैसे भी बड़ी सूखने में तीन दिन का समय लग जाता है। जब बड़ी सूख जाए तो इसको आप एक बंद डिब्बे में रख दें, इससे बड़ी काफ़ी लंबे समय तक चलेगी। और बीच बीच में एक महीने में पंद्रह दिन में एक बार उसको धूप ज़रूर दिखावें। अब बड़ी बनकर तैयार हो गई है और ये बहुत ही टेस्टी बड़ी बनी हुई है। यदि आपको मेरा बताने का तरीका पसंद आए तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।